सुप्रीम कोट से अंतरीम जमानत मिलने के बाद समाजवादी पार्टी के कत्तावर नेता और रामपूर विधायक आजम खान करिब 27 महिने बाद शुक्रवार को जेल से बाहर आए आजम खान को रिसीव करने के लिए प्रगच्छिल समाजवादी पार्टी के मुखिया शेवपाल यादव सुबह सुबह ही फूलो के गुलदस्ते के साथ उन्हें रिसीव करने सितापूर जेल पहुचे और तमाम कागजी कारवाई के बाद उन्हें शुक्रवार सुबह जेल से रिहाई मिली सुप्रिम कोर्ट ने उन्हें अंतरीम जमानत दी है रेगुलर बेल के लिए उन्हें 14 दिन का समय दिया गया है 14 दिन के भीतर उन्हें नीचली अदालत से रेगुलर बेल लेरी होगी अगर नीचली अदालत से उन्हें बेल नहीं मिलती है तो फिर जेल जाना पड़ सकता है गौर तलब है कि आजम खान के खिलाफ रामपूर जिले में अलग-अलग थानों में 88 मामले दर्ज हुए है आजम खान ने अपने अधिवक्ता के माध्यम से सुप्रिम कोट में अंत्रिम जमानत के लिए याचिका दाखिल गी घुरुबार को इस मामले में सुप्रिम कोट ने उन्हें अंत्रिम जमानत दे दी लाव यू दिपिकार सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरिट कालर, मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूझता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहुँच ही जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाइए सुरुची